ये देखिए दोस्तों, होमी गैजेट्स लेके आया है HK8 Pro Ultra Smartwatch। अब तक के जितने भी अल्ट्रा स्मार्ट वॉचेस मार्केट में उनका सबका बाप है ये। सबसे शानदार मॉडल है HK8 Pro Ultra Smartwatch, 49 mm के अंदर एल्यूमिनियम केस अलॉय। इसकी पैकिंग आप देख सकते हैं, एकदम शानदार, नेक्स्ट टू ओजी। और यहाँ पर मैं इसको आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं, जैसे ही मैंने इसका बॉक्स खोला, ये मेरी है HK8 Pro Ultra Smartwatch। और यहाँ पर ये मुझे मिला इसका मेनू, और ये है मेरी smart watch HK8 Pro Ultra Smartwatch। तो ये आप देख सकते हैं इस वॉच में आपको मिल रहा है, ये है मेरी अल्ट्रा स्मार्ट वॉच का डायल, सील पैक डायल मिलेगा आपको, स्क्रू, और यहाँ पर देख सकते हैं स्मार्ट वॉच अल्ट्रा। इसे मैं अनपैकिंग करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, तो ये इसकी बिल्ड क्वालिटी एकदम शानदार, नेक्स्ट टू ओजी। आप देखिए एकदम शानदार बिल्ड क्वालिटी है इसकी। बैक साइड में आपको मिलेंगे चार स्क्रू, 49 mm का डायल है, वॉच अल्ट्रा। और अब मैं पहले इसको ऑन करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, तो अब हम स्मार्ट वॉच को ऑन करने वाले हैं और उसके लिए आपको लॉन्ग प्रेस करना होगा ऊपर का बटन, यानी कि क्राउन बटन। ये देखिए, ये मेरी वॉच ऑन हो चुकी है। ऑन होते ही इसमें सबसे पहले एक ऑप्शन आया जिसमें था लैंग्वेज सिलेक्शन, तो मैंने मेरा इंग्लिश का लैंग्वेज सेलेक्ट करके ओके कर दिया। ये होगी मेरी डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन। और ये यहाँ पे जो है इसका कनेक्शन के लिए ये क्यूआर कोड है जो जिससे कि आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं वियर फिट प्रो। और ये जो है वो डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए क्यूआर कोड है। अब यहाँ पे लिख रहा है your watch is ready, press the digital crown. तो ये डिजिटल क्राउन आपने प्रेस किया, ये देखिए ये डिस्प्ले ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपके सामने आ चुका है। अब मैं आपको इसके पहले फेसेस दिखा देता हूँ। ये देखिए, तो ये इसके अंदर आपको इनबिल्ट फेसेस मिल रहे हैं, शानदार फेसेस हैं इसके। तो ये इसके इनबिल्ट फेसेस हो गए। हॉर्स आई के साथ में आपका हॉर्स के ईयर्स भी इसमें मूवमेंट देखने को मिलेगा, जो काफ़ी ट्रेंडिंग चला था पहले। तो ये लेटेस्ट वॉच लेटेस्ट अपग्रेड्स के साथ में आ चुका है। तो अब मैं आपको इसके सारे फीचर डिस्क्राइब करता हूँ। सबसे पहले मैंने शॉर्टकट एक्सेस लिया, राइट की तरफ स्लाइड किया तो ये शॉर्टकट एक्सेस आ गया। जैसे जैसे आप एप्लीकेशंस को यूज़ करते जाएंगे यहाँ पे सारी एप्लीकेशन जो है रिसेंट एप्लीकेशन आती जाएगी। स्लाइड डाउन करने पे आपको मिलेगा मैसेजेस, यानी कि रिसेंट अगर कोई मैसेज आया है, नोटिफिकेशन आया तो वो। स्लाइड अप करने पे आपको मिलेगा इमीडिएट शॉर्टकट मेन्यू। ये Bluetooth कनेक्शन के लिए है, ये लॉक स्क्रीन, ये ऑलवेज ऑन स्क्रीन। अगर आपने इसे ऑन कर दिया तो आपकी वॉच जो है वो कभी भी बंद नहीं होगी। ये देखिए। और यदि आपको अपने वॉच के डिस्प्ले को बंद करना है तो आपको इसको हटा देना है, जिससे कि क्या होगा, कुछ पर्टिकुलर सेकंड के बाद में आपकी वॉच का जो डिस्प्ले है वो स्टैंड बाय मोड में चला जाएगा।
ये देखिए, ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले इसमें आ गया, तो स्टैंड बाई मोड में चला गया। अब बात करते हैं बाकी फीचर्स की, जिसमें ये आपका है म्यूजिक कंट्रोल। ये बेसिकली मल्टीमीडिया कंट्रोल है, जिससे आप वीडियो को कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बाद में ये आ गया आपका, जिससे कि आप मनी कंट्रोल यानी कि अली पे या ज़पे है, तो ये आपका मनी कंट्रोल ऐप के लिए नोटिफिकेशन है, जैसे कि आप जैप पे है या अली पे है उसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। ये आपका ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का टाइमर सेटिंग, यानी कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपको चाहिए या नहीं चाहिए उसके लिए। फिर ये फीचर आ जाता है बिजनेस कार्ड का जो क्यूआर कोड है उसे आप इसमें कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। उसके बाद में लोकेशन, तो ये अभी मैंने कनेक्शन इस्टेब्लिश नहीं किया है, इसके लिए लोकेशन डाटा अभी इसमें नहीं बताएगा। उसके बाद आ जाता है वाइब्रेशन कंट्रोल, ये है नाइट मोड, जिसे after turning out call and notifications are muted without vibration. So यहाँ पे वाइब्रेशन भी नहीं होगा वॉच के अंदर में। And the screen does not turn on when the wrist is raised, so is it so you want to turn on, so ये आप इसके अंदर में ये जो नाइट मोड है वो एक्टिवेट या डीएक्टिवेट कर सकते हैं। फिर आ गया ब्राइटनेस लेवल, जिसे कि आप कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे मैं फुल मैक्सिमम ब्राइटनेस पे ले चलता हूँ इसे। फिर ये टॉर्च आ गई। तो उसके बाद में इसमें ये एनएफसी कार्ड को भी आप इसमें कॉन्फ़िगर कर सकते हैं वियरफिट ऐप के थ्रू, जैसे कि डोर एक्सेस है या कोई मशीनरी एक्सेस है वो आप कर सकते हैं। उसके बाद ये आता है न्यूक्लिनिक एसिड कोड। ये फीचर मुझे ज़्यादा आइडिया नहीं है, मुझे भी इसका स्टडी करना पड़ेगा। तो अब इसके जो बेसिक फीचर्स है वो मैंने आपको सारे डिस्क्राइब कर दिए। अब हम बढ़ते हैं मेन्यू की तरफ। तो इसमें आपको तीन तरह की मेन्यू स्टाइल मिलती है। पहली थी बबल ओएस जो कि एप्पल की पेरेंट थी, दूसरी है लिस्ट और तीसरी है सुडोकू मेनू स्टाइल। ये, ये एक नई मेनू स्टाइल इंट्रोड्यूस हुई है। अब एक अच्छी बात बताता हूँ, इसकी स्मूथनेस आप ये देखिए। अब आप इसके जूम आउट करें, जूम इन करें, आप इसकी स्मूथनेस एकदम शानदार है। देखिए कितना स्मूथ चल रहा है इसका ओएस। इसकी ओएस की स्मूथनेस बहुत ही शानदार है। अब मैं बात करता हूँ इसके सारे फीचर्स की। तो स्टार्ट करते हैं heart rate, blood oxygen, blood pressure, sports mode, sleep mode, pressure, activity record. तो उसके बाद जो फ़ोन कॉल है, फ़ोन कॉल का आप यूज़ तभी कर पाएंगे जब आपका वॉच जो है वो मोबाइल से कनेक्टेड है। तो उसके लिए मैं आपको एक बार कनेक्शन स्टैब्लिश करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए मैंने वियरफिट ऐप डाउनलोड कर ली है और मैं जाऊँगा डिवाइसेस में और यहाँ पर मुझे सिंपली कनेक्ट करना है। तो मैं इसका सिंपल मेथड बताता हूँ। यहाँ जाइए और स्कैन में जाइए। तो स्कैन में जाने के बाद आप चले जाइए मेन स्क्रीन पे और ये देखिए यहाँ पर आपको मिलेगा स्कैन द कोड, यहाँ पे क्लिक कीजिए। तो ये वियरफिट प्रो इसके एप्लीकेशन का है और ये है वॉच का कोड। ये देखिए मैंने वॉच का कोड को स्कैन किया और ये मेरी वॉच जो है वो कनेक्ट हो चुकी है। अब याद रखिएगा ये आपने जो कनेक्शन स्टैब्लिश किया है वो एप्लीकेशन और वॉच का किया है। अभी अगर आपको जो मीडिया राइट्स की कनेक्शन स्टैब्लिश करने हैं तो आपको लिए इसके लिए जाना पड़ेगा Bluetooth में। और यहाँ पर ये एक एडिशनल जो आप देख रहे हैं HK8 Pro और HK8 Pro Call, ये दोनों ही कनेक्शन जो है आपकी वॉच और मोबाइल के बीच में स्टैब्लिश हुए जाने चाहिए। तो ये आप देख सकते हैं HK8 Pro और HK8 Pro Call दोनों ही कनेक्शन स्टैब्लिश हो चुके हैं। एक बात और मैं आपको यहाँ पे हाईलाइट कर देता हूँ कि आप जब एप्लीकेशन में जाते हैं तो यहाँ पर आपका एप्लीकेशन मार्केट दिखता है। यहाँ पर जितने भी ऑप्शंस दिख रहे हैं, you and me, blood glucose reference train, breath rate and short video remote control, इनको भी आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा अपने मोबाइल में, ताकि जो इसकी जो फीचर्स हैं जैसे कि शॉर्ट वीडियो रिमोट कंट्रोल है, you and me location वाले हैं, ये सब जो है वो आपका लिंक हो सके, आप उसको यूज़ कर पाएँ। तो ये बेसिकली ऐप कॉन्फ़िगरेशन को लेकर के बात थी। एक और बात आती है लोकेशन परमिशन की, वो आपको इसमें देनी पड़ेगी। ये सारी परमिशंस जो है आपको देनी पड़ेगी। और अगर आपको कोई भी इशू आता है तो आप यहाँ पे वीडियो ट्यूटोरियल देख सकते हैं एप्लीकेशन में, और एक ग्राफिक ट्यूटोरियल भी है वो भी आप देख सकते हैं। तो ये जो एप्लीकेशन है काफ़ी हाई लेवल की है, आपको सारा कुछ गाइड करेगी स्टेप बाय स्टेप कैसे यूज़ करना है। तो ये देख सकते हैं इस एप्लीकेशन के बारे में। आप अगर चाहें तो फर्मवेयर भी अपग्रेड कर सकते हैं अगर कुछ अवेलेबल है तो। मेरे केस में device version update is currently the latest version 1.15, तो यहाँ पर मेरा जो है वो वर्जन है ऑलरेडी लेटेस्ट है। तो ये था एप्लीकेशन को लेकर के पार्ट। अब देखिए इसके जो फीचर्स पे आगे बढ़ते हैं, फ़ोन कॉल्स में गया, फिर आए कॉन्टैक्ट्स। कॉन्टैक्ट्स में एक बात बता देता हूँ कि जो सिंक है, सारे कॉन्टैक्ट सिंक नहीं होते हैं वॉचेस में, आपको फेवरेट कॉन्टैक्ट असाइन करने पड़ते हैं। वो कैसे करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप जैसे ही इसमें जाएंगे, सॉरी डिवाइसेस में जाएंगे, यहाँ पे जाने के बाद में आपको यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आएगा फेवरेट कॉन्टैक्ट्स। यहाँ पे आप जो जो भी ऐड करेंगे कॉन्टैक्ट्स वो आपकी इस वॉच के कॉन्टैक्ट में आ जाएंगे। वैसे भी मैंने देखा है जितनी भी वॉचेस लोग बाग हमसे परचेज़ करते हैं अक्सर कंप्लेन करते हैं कि सर सारे कॉन्टैक्ट्स नहीं दिखा रहे हैं। वो फिजिबल भी नहीं है क्योंकि इन वॉचेस की मेमोरी इतनी ज़्यादा नहीं होती कि ढेर सारे कॉन्टैक्ट स्टोर कर सके। तो ऐसे में आप फेवरेट कॉन्टैक्ट्स को यहाँ पे स्टोर कर सकते हो तो आपका पर्पज़ सॉल्व हो जाता है। अब आती है बात रिसेंट कॉल की। तो आपने एक कॉल करके मैंने देखा था तो ये कॉल रिसेंट लॉग दिखाई रहा है। आप डायलर में जाके डायल भी कर सकते हैं। जैसे देखिए मैं आपको यहाँ पे डायल करके दिखाता हूँ मेरा नंबर। तो ये मैंने मेरा नंबर डायल किया और ये देखिए डायलिंग हो रही है। आप इसको माइक पे भी डाल सकते हैं, स्पीकर पे भी डाल सकते हैं। तो ये मैंने इसे डायल करके देखा। तो ये बेसिकली मैंने आपके सामने लाइव डायलिंग भी दिखा दी। अब आता है वॉइस असिस्टेंट, जिसे हम बोलते हैं Siri. Hey Siri, which is best smart watch. तो ये देखिए ये सीरी भी आपका इस वॉच में काम कर रहा है। तो ये एक फीचर मैंने आपको और लाइव दिखा दिया इसके अंदर में। इसके बाद म्यूज़िक कंट्रोल है, वो तो म्यूज़िक कंट्रोल आप कर ही सकते हैं, वो कोई बड़ी बात नहीं है। और आता है alarm clock, stop watch, breath timer, ये मेंस्ट्रुअल साइकिल का डिटेल्स है, फिर कैलकुलेटर है। ये कैलकुलेटर, हाँ ये एक नई चीज़, इसमें आपको कैलकुलेटर मिल गया, जो अक्सर लोग मुझसे डिमांड करते हैं इसमें कैलकुलेटर आता है नहीं। फाइन फ़ोन है, messages and any notification, Alipay configure कर सकते हैं, सेटिंग आ गई, ब्लड शुगर, रेस्पिरेटरी रेट। जो ही एंड I है basically location history as well as जो है आपका आपका हेल्थ डाटा शेयरिंग का एक एप्लीकेशन है, ये थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है जो वियर फिट के अंदर आपको फर्दर एक एक्सेस देता है। और उसके बाद वीडियो रिमोट कंट्रोल, ये एक नई चीज़ यहाँ पर आ गई है। इसके लिए मैं आपको देखो लाइव डेमोन्स्ट्रेशन देता हूँ वीडियो के थ्रू। ये देखिए इंस्टाग्राम का एक रील चल रहा है, मैंने देखिए यहाँ पे इसे लाइक किया, ये देखिए ये लाइक हो गया। यहाँ पर मैं चाहूँ तो नेक्स्ट रील की तरफ बढ़ सकता हूँ, मैं चाहूँ तो इसका वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन, फिर इसको भी अगर लाइक करना चाहता हूँ पर्टिकुलर रील को तो ये देखिए लाइव हो गया। तो ये एक एडिशनल फीचर आपको स्मार्ट वॉच में मिला है, यानी कि आप यूट्यूब की रील्स हो या चाहे इंस्टाग्राम की रील्स हो या फिर वीडियोस हो, उनको like, play, pause, forward, volume down, volume up, ये सारे फीचर्स को भी यहाँ पे एंजॉय कर सकते हैं। तो ये एक एडिशनल फीचर यहाँ पे आपको मिला। उसके बाद कैमरा कंट्रोल, वो तो सिंपली जो शटर कंट्रोल मिलता ही है। तो ये सारे बेसिक फीचर हमने समझे। अब हम जाते हैं सेटिंग में। यहाँ पे देखिए सेटिंग में आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, उसे आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो ये देखिए चूँकि मैंने ऑलरेडी इसको मैप से कनेक्ट किया था, तो यहाँ पे आप अपनी पर्सनल जो इन्फॉर्मेशन है उसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। जो ऑलरेडी मेरा मोबाइल की एप्लीकेशन से कनेक्टेड है तो इसने पूरा डिटेल ले लिया। आप जैसे ही ऐप में वेट, बीएमआई वगैरह डिटेल डालेंगे तो वो भी इसमें रिफ्लेक्ट करने लगेगा। फिर आता है आपका नोटिसेस। यहाँ पे देखिए रेड डॉट अलर्ट, तो यहाँ पे when enabled a red dot will appear above the watch face when there is a unread notification. इसी तरह से आप इसके अलग अलग नोटिफिकेशन ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। When enabled notification will appear when the watch is on is on the wrist, either it is unlocked और लॉक्ड। तो ये नोटिफिकेशन प्रॉम्प्ट, अगर ये रिस्ट पे है तो ही नोटिफिकेशन आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। तो इसको आप यहाँ पे ऑन या ऑफ कर सकते हैं। इस तरह से कई सारे इसमें ऑप्शन आपको देखने को मिल गए। फिर आता है एक यूनिवर्सल ऑप्शन जिसमें अबाउट दिस मशीन, तो ये देखिए इस मशीन का पूरा डिटेल है। मशीन इन द सेंस ये वॉच की हम बात कर रहे हैं जो कि है एच के एट प्रो। फिर हम आते हैं लैंग्वेज सेटिंग में, हम लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। ये आता है बेड साइड क्लॉक मोड। ये एक अच्छी बात है। बेड साइड क्लॉक मोड क्या है कि जब आप इस वॉच को बेड के पास में आपने सिर्फ चार्जिंग पे लगा रखा है तो आप उसको as a bed side clock भी यूज़ कर सकते हैं। आप अगर इसमें अलार्म सेट करेंगे तो जब वो अलार्म का टाइम मैच हो जाएगा तो डिस्प्ले में अप डाउन होगा, यानी कि ब्राइटनेस ऑन ऑफ होगी और वो दिखाएगी कि आपका जो अलार्म है वो टाइमिंग रीच हो चुका है। उसके बाद वेक स्क्रीन की भी आप यहाँ पे सेटिंग कर सकते हैं। ये सारी सेटिंग आपको मिल जाती है, restore factory setting, reboot, shutdown. फिर यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब को सेटिंग कर सकते हैं, डिस्प्ले की ब्राइटनेस हो गया, ऐप व्यू, ये जो टाइप ऑफ मेनू स्टाइल है वो आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। उसके बाद साउंड, पासकोड, ये एक और बात, इसमें आप पासवर्ड भी रख सकते हैं, ये चीज़ अच्छी हो गई। उसके बाद wrist detection, to enable this function you need to enable real time heart rate monitoring. Enabling this watch feature will lock your watch when you take it off and keeping your information safe. तो ये चीज़ एक नई आ गई, सेफ्टी फीचर आ गया। उसके बाद आता है बैटरी लेवल। बैटरी लेवल के साथ में आपको जो है बैटरी का यूजेज भी आता है कि लास्ट चार्ज कब किया था, कितना परसेंट किया था। उसके बाद स्लीप मॉनिटरिंग, स्पोर्ट्स और बाकी सारे फीचर्स जो ऑलरेडी आपको मिल रहे थे, एक्टिविटी रिकॉर्ड वगैरह आपको इसमें मिल जाएगी। डेली रिमाइंडर आपको चाहिए तो स्टैंड रिमाइंडर चाहिए तो ये सारी सेटिंग है इसकी। यहाँ पर भी हार्ट रेट के रिलेटेड जो भी सेटिंग है आप कर सकते हैं। रेजिंग हार्ट रेट पे अगर आपको यहाँ पर रिमाइंडर चाहिए तो watch evaluates your raising heart rate an important indicator of your health and will notify when it is high और लो। तो ये भी आपको एडिशनल फीचर यहाँ पे मिल गया।
स्पोर्ट्स में भी आप काफ़ी सारे सेटिंग है, दुनिया भर की इसमें सेटिंग है सर। ये वॉच बहुत ही शानदार वॉच है, इसमें मतलब ऐसी वॉच आज तक इंडियन मार्केट में, क्लोन मार्केट में तो नहीं आई है। तो इस वॉच के साथ में आपको मिलेगा ओशियन स्ट्रैप और इसका वायरलेस चार्जर। ये टोटली इस पैकेज में आपको मिल रहा है। अगर आप इस वॉच के साथ में एडिशनली अल्फाइन लूप भी ऑर्डर करना चाहते हैं तो हमारे पास वो भी अवेलेबल है। मैं आपको इसका लुक जो है वो अल्फाइन स्ट्रैप के साथ दिखा देता हूँ। तो ये देखिए, अल्फाइन लूप स्ट्रैप के साथ ये वॉच बहुत ही शानदार दिखती है। तो हमारे पास में अल्फाइन लूप भी एडिशनली अवेलेबल है, अगर आप चाहें तो हम आपको वो भी साथ में दे सकते हैं। ये totally package watch along with alpine and ocean strap के साथ में अगर आप ऑर्डर करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पे जो मैंने नंबर दिया है इस पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं या मेरी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। इस वॉच का हमारे पास बहुत ही लिमिटेड स्टॉक है, ये बहुत ही प्रीमियम वॉच है, सो बिल्कुल डिले मत कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है।